Hello guys, welcome back to my channel Riddhivlogsr और आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। सो गाइस, आज मैं मतलब सुबह के लंच की तैयारी कर रही थी, तो मैं बना रही थी आज began ka bharta और Aaloo ke paranthe। बट साथ में नहीं अच्छा लगता खाना began ka bharta Aaloo ke paranthe, बट मैंने आज बना लिया है। कभी-कभी अलग ट्राई करके भी देखना चाहिए। तो एक तरफ मैंने रख दिए थे आलू बॉयल होने के लिए और एक साइड मेरा दूध भी बॉयल हो रहा था, मतलब गर्म हो रहा था। और फिर देखिए आप, began को मैंने मतलब अच्छे से कट करके मतलब उन पे तेल लगा दिया है धो करके। अब मैं उनको मतलब भूनने के लिए रख दिया मैंने गैस पे से एक साइड। और फिर उसके बाद मैंने मतलब दूसरी गैस खाली हुई तो दूसरी गैस पे भी दूसरा began रख दिया अच्छे से मतलब भूनने के लिए उसे, ताकि वो अच्छे से फ्राई हो जाए। और गाइस, तो आप सभी मेरा चैनल देखते हैं, मुझे पता है, और जितना हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें वीडियो को, तो और जितना हो सके उतना ज़्यादा देखें। और गाइस सब्सक्राइब करें, लाइक करें वीडियोस को। तो गाइस देखिए मेरे मतलब, जो दूध था बॉयल हो रहा था वो भी मैंने गैस ऑफ कर दी उसकी, और उसकी जगह पे भी अब मैं दूसरा मतलब began रख दूँगी फ्राई होने के लिए। और गाइस फिर उसके बाद दूसरी गैस पे भी मैंने रख दिया दूसरा वाला began फ्राई होने के लिए। और उसके बाद मैं अपना और बाकी के काम करने लगी थी जो मेरा बाकी काम थे, जैसे कि और मटर वगैरह उबालनी थी तो उसके लिए मैंने मटर वगैरह भी छीली थी। और तो आपको इस वीडियो में मतलब दिखाई नहीं दिया होगा, मतलब स्किप कर दिया है मैंने वो। सो अब उसके बाद मतलब began को अच्छे से उलट पलट के भूनना है ताकि वो अच्छे से मतलब भुन जाए। और बार बार रिद्धि आ रही थी किचन में, मतलब वो कुकर चलाती है तो उससे आ रही थी बार बार। तो आप सब लोग देख सकते हैं वो बाहर खड़ी है गेट पे, वो अंदर आने की कोशिश कर रही थी बार बार, बट वो अंदर आ नहीं पाएगी क्योंकि थोड़ा सा वो ऊंचा है किचन का। सो अपने बाहर ही घूम रही है पूरे उसमें, सोच रही है अंदर तो आने को मिलेगा नहीं, अब बाहर ही घूम ले वो, इसलिए वो बाहर घूम रही है। आप सब देख सकते हैं वो वॉकर चलाना सीख गई है अब तो, तो पूरे घर में वॉकर चलाती हुई घूमती है। और देखिए मैंने उसको किचन के अंदर ले आई तो देखो किचन में भी सब जो अलमारी वगैरह हैं, ड्रॉर है, उन्हें सबको खोल खोल के देख रही है, बट इससे खुल कुछ भी नहीं रहा। और ये देखिए अपना मतलब वॉकर चलाते हुए आराम से मस्त होके घूम रही है इसमें। ये बहुत शैतानी करती है, इसलिए मैं इसको किचन से ज़्यादातर बाहर ही रखती हूँ, ये सब चीज़ को टच करती रहती है। और देखिए कैमरे की तरफ देख रही है कि क्या हो रहा है इसमें, <laughs> सो सब चीज़ देखती रहती है ये। और गाइस उसके बाद मतलब मैंने इसे किचन से बाहर निकाल दिया था ताकि अपना बाहर जाके खेले आराम से। फिर मैंने अपनी जो और आगे की तैयारी थी किचन मतलब आटा वगैरह गूँथने की, वो सब किया। और फिर मेरे began भी भून चुके थे अच्छे तरीके से।
आप सब देख सकते हैं, मैं उसको चाकू लगा के मतलब देख रही हूँ कि मतलब अच्छे से भुजे हैं या नहीं हैं। तो अंदर से भी अच्छे से गल गए थे और बाहर से अच्छे तरीके से फ्राई हो गए थे, भुंज गए थे। सो गाइस मैंने एक करके सब began मतलब गैस से हटा दिए और उसके बाद उनको ठंडा करने के लिए रख दूँगी और जब वो ठंडे हो जाएँगे तब मैं उनको छीलूँगी began को और फिर उन्हें अच्छे से क्रश कर दूँगी। अब देखिए, अब सब लोग आ गए हैं, सुबह का टाइम है तो मैं उनके लिए नाश्ता भी बना रही हूँ। तो एक तो मैंने फिर रख दी थी चाय बनने के लिए। चाय में अदरक डाल दी, चाय पत्ती, चीनी वगैरह डाल के अच्छे से उसे उबाल आने दिया और फिर उसमें दूध डाल के अच्छे से उसको उबलने तक उसको मतलब रख दिया। फिर जब चाय अच्छे से बन गई, फिर चाय के साथ में मैंने ब्रेड सेके थे। अब मुझे चाय में भी अच्छे से उबाल आ गया है और अब मैं सेकूँगी ब्रेड नाश्ते के लिए। सो उससे पहले जो मैंने आलू बॉईल किए थे उनको भी छील के रख ले रही हूँ। एक साइड चाय बन रही है तो आलू भी हो जाएँगे बॉईल मेरे तब तक। बॉईल हो चुके हैं तो उन्हें भी मैं छील लूँगी। फिर उसके बाद मतलब गर्म आलू थी तो उनको भी मतलब चाकू से निकालना पड़ रहा था मुझे। फिर आलू तो मैंने ठंडे होने के लिए रख दिए। अब मैं मतलब ब्रेड को फ्राई करूँगी मतलब ब्रेड को सेकूँगी अच्छे तरीके से। तो मैंने तवे पे घी डाला और फिर उसमें रख दिए दो ब्रेड डाले मैंने, ताकि वह अच्छे तरीके से सेक जाए। और उनको अलट पलट के दोनों साइड घी लगा के अच्छे से उनको सेक लिया ब्रेड को। और फिर उसके बाद देखिए मैं दोनों साइड मतलब अच्छे से घी लगा दिया ब्रेड पे और उनको अच्छे से अलट पलट के सेक भी लिया है। और मेरी चाय भी बन गई है। तो नाश्ता तो बिल्कुल रेडी है देने के लिए मतलब खाने के लिए। सो अब मैं मतलब प्लेट में नमकीन वगैरह रखूँगी। नमकीन है, बिस्कुट है और ब्रेड और चाय। सो अब मैं नमकीन वगैरह ले आई निकाल के तो नमकीन रखूँगी मैं। और देखिए चाय भी बन गई है। तो अब मैंने उस कप में चाय कर ली है और दो ब्रेड थे वो भी रख लिए और बिस्कुट रख लिए थे और नमकीन रख दी थी प्लेट में। सब चीज़ होनी चाहिए थोड़ी थोड़ी तो अच्छा लगता है नाश्ता करने में। तो मैंने सब चीज़ थोड़ी थोड़ी रख ली थी, आप देख सकते हैं। सो गाइज़ हमारे घर में तो भाई ऐसे ही नाश्ता करते हैं। आपके घर में नाश्ता कैसे करते हैं कमेंट करके बताना। तो आप लोग देख सकते हैं, मैंने मतलब प्लेटिंग कर दी है, अब मैं ले जाऊंगी बाहर पापा जी को देने के लिए। तो ये हमारा नाश्ता है आज का। अब मैं अपने मतलब लंच की तैयारी कंप्लीट कर लूँ। जो आलू बॉईल किए थे मैंने, उनको छील भी लिया था, आपने देखा था। अब भी इनको मैं कद्दूकस कर लूँगी। Aaloo ke paranthe बनाने हैं मुझे, इसलिए मैंने उनको सबको अच्छे से कद्दूकस कर लूँगी। उसके बाद कद्दूकस करने के बाद इसमें मसाले डालेंगे, जैसे कि नमक, मिर्च और धनिया पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला डाल के अच्छे से मिक्स कर लूँगी। आलू थोड़े से गर्म थे इसलिए थोड़ा सा मुझे लग रहा था। बाद में मैंने सभी मसाले डाल के अच्छे से मिक्स कर लिया।
मसाले मैंने आपको बता ही दिए थे, नमक, मिर्च, धनिया पाउडर और गरम मसाला। सो उसके बाद मैंने उनको अच्छे से मतलब मिक्स किया और इसके बाद उसको एक साइड में रख दिया करने के बाद। फिर जो मैंने began फ्राई भूंजे थे उनको अब मैं छौंकूँगी, तड़का लगाऊँगी उनमें। तो उसके लिए मैंने प्याज कट कर ली थी और एक टमाटर और दो हरी मिर्च कट करके रख ली थी और मटर भी छील ली थी मैंने पहले, आपको मैंने बताया था। सो मेरी मटर भी छिल चुकी थी। तो इसमें मैंने सरसों का तेल डाला और थोड़ा सा जीरा, फिर इसमें मतलब जीरा अच्छे से मतलब चटक जाएगा, उसके बाद इसमें मतलब प्याज डाल के उसे फ्राई करेंगे। फिर उसमें टमाटर डालेंगे, इसके बाद इसमें नमक डालेंगे और थोड़ी सी लाल मिर्च और थोड़ा सा धनिया पाउडर और उसके बाद थोड़ी सी हल्दी और थोड़ा सा गरम मसाला डाल के अच्छे से उसे भून लेंगे। फिर जो मैंने मटर छीली थी उसको मैंने बॉईल भी कर लिया था, तो उस बॉयल वाली मटर को भी उसमें डाल देंगे ताकि वो अच्छे से मतलब मसाले मिक्स हो जाए। फिर उसके बाद जो हम मैंने bharta बनाया था began का, जो began मतलब भूजा था उसको, उसका मतलब पूरा bharta बना के इसमें डाल दिया मैंने और फिर सब मतलब मिक्स करके अच्छे से, और मेरी सब्ज़ी जो थी वो कंप्लीट बन गई थी, मतलब रेडी हो गई थी। तो आप देखते हैं ये जो began थे भूजे हुए उनको छील के मैंने उनका bharta बना लिया था और इसमें मतलब मिक्स कर दिया मसाले में। फिर ये began का bharta बन के हो गया था तैयार। अब मैं बनाऊंगी मतलब paranthe Aaloo के। तो Aaloo ke paranthe के लिए मैंने मतलब आलू को मिक्सचर जो था आलू का जो स्टफिंग थी वो तो मैंने कंप्लीट कर ही ली थी, आप सब देख ही सकते हैं। तो मैंने आटे की लोई ली और उसमें मतलब आलू फिल किया और फिर उसको बेल के और तवे पे सेक लिया अच्छे से। और फिर एक साइड जो सब्ज़ी थी उसको भी थोड़ा सा मतलब गर्म होने के लिए रख दिया ताकि वो थोड़ी सी और गर्म हो जाए। गरम गरम खाना ही अच्छा लगता है, इसलिए मैंने उसको गर्म होने के लिए रख दिया था। तो आप देख सकते हैं मेरा एक पराठा बन गया। अब मैं दूसरा पराठा बनाऊंगी। तो दूसरा पराठे के लिए मैंने सेम वही किया, पहले लोई ली, उसमें मतलब आलू स्टफ़ किए और फिर उसको मतलब अच्छे से बंद करके और उसको आटा पराठा लगा के सेक लिया। फिर जो मेरा घी था उसको मैंने थोड़ा पिघला लिया क्योंकि अभी ठंड है तो घी जमा रहता है। तो उसको पिघलाने के बाद फिर मैं paranthe सेक रही हूँ, दोनों साइड घी लगा के अच्छे से उसको सेक लिया। फिर मेरा पराठा भी बन गया और सब्ज़ी भी मेरी गर्म हो गई थी। सो गाइस अब मैं प्लेटिंग करूँगी। तो प्लेटिंग में क्या है, आज began का bharta है और Aaloo ke paranthe हैं और चाय है साथ में। सो गाइस आपको मेरी वीडियो कैसी लगी, लाइक करें, शेयर करें और जितना हो सके सब्सक्राइब करें। और मेरे चैनल पर जितने भी नए नए लोग जुड़ रहे हैं तो वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को पूरा देखें। सो गाइस आप सभी का मतलब धन्यवाद ये वीडियो देखने के लिए।
So guys bye bye. तो आप लोग देख सकते हैं मैंने सब कुछ मतलब प्लेट में कर लिया सब, और मेरा सब्ज़ी और पराठा एकदम रेडी है। So bye bye guys, thank you.